नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news, मैं हूं दिव्यांशु। बिहार के चर्चित आईएएस अफसर KK Pathak के छुट्टी पर जाने के बाद शिक्षा विभाग और विश्वविद्यालयों के बीच कड़वाहट दूर होती नजर आ रही है। जी हां, पाठक की जगह शिक्षा विभाग के नए अपर मुख्य सचिव बनाए गए s siddharth की बैठक में सभी विश्वविद्यालयों के वीसी पहुंच गए। इससे पहले KK Pathak के एसीएस रहते विभाग की करीब आधा दर्जन से ज्यादा बैठकों में कोई भी कुलपति नहीं आए थे। बुधवार को मौजूदा ACS S Siddharth की अध्यक्षता में हुई बैठक में विश्वविद्यालयों के बजट को लेकर चर्चा की गई। राज्य के सभी विश्वविद्यालयों को दो दिनों के अंदर चार माह की वेतन राशि भेजी जाएगी। चिट्ठी जारी हो गई है। कुलपतियों की बैठक के बाद शिक्षा मंत्री sunilkumar ने यह जानकारी दी। मालूम हो कि फरवरी के बाद विश्वविद्यालयों को वेतन पेंशन की राशि नहीं गई है। बैठक में विश्वविद्यालयों के बजट की समीक्षा की गई। इस बैठक के बाद पूर्णिया, मुंगेर और अरबी फारसी विश्वविद्यालयों के बैंक खातों के संचालन पर लगी रोक को शिक्षा विभाग ने खत्म कर दिया। साथ ही कामेश्वर सिंह दरभंगा संस्कृत विश्वविद्यालय के कुलपति के वेतन पर भी लगी रोक को हटा लिया है। विभाग ने बुधवार को इस संबंध में आदेश जारी किया। शिक्षा विभाग में आने से पहले सभी कुलपतियों की राजभवन में बैठक हुई। राज्यपाल सह कुलाधिपति राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर की अध्यक्षता में हुई बैठक में शिक्षा मंत्री sunilkumar और ACS S Siddharth भी मौजूद रहे। विभाग की ओर से पिछले हफ्ते ही राजभवन को इस बैठक के बारे में सूचना दे दी गई थी। अपर मुख्य सचिव बदलने के बाद शिक्षा विभाग और राजभवन के संबंधों में भी सुधार आया है। KK Pathak के एसीएस रहते कई मुद्दों पर विभाग और राजभवन के बीच टकराव की स्थिति हुई थी। शिक्षा विभाग के मौजूदा अपर मुख्य सचिव s siddharth मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के सबसे भरोसेमंद अफसरों में से एक हैं। सिद्धार्थ सीएम सचिवालय के अपर मुख्य सचिव भी हैं और मुख्यमंत्री के साथ हर जगह नजर आते हैं। सीएम के करीबी अफसर के विभाग संभालने से राजभवन और शिक्षा विभाग के बीच KK Pathak के कार्यकाल के दौरान पैदा हो गई कड़वाहट इस बैठक से खत्म होती दिख रही है। बता दें कि KK Pathak ने पिछले दिनों एक महीने की लंबी छुट्टी का आवेदन किया था, जिसे नीतीश सरकार ने मंजूर कर लिया था। पाठक के छुट्टी पर जाने के बाद वरिष्ठ ias S Siddharth को शिक्षा विभाग के एसीएस का प्रभार सौंपा गया। हालांकि KK Pathak अपने पद से हटाए नहीं गए हैं, बस छुट्टी तक ACS S Siddharth बने हुए हैं और s siddharth के बनने से एसीएस कितना ज्यादा, अ, जो है शिक्षकों में खुशी है और कितना ज्यादा फैसलों में बदलाव किया गया है, जो कि पहले अमूमन ऐसा होता नहीं था। KK Pathak के दौर में शिक्षकों को तो राहत मिलती नहीं थी, लेकिन अब शिक्षकों को भी राहत मिल रही है, बच्चों को भी राहत मिल रही है और राजभवन से भी जो टकराव की स्थिति थी वो खत्म होती दिख रही है। तो ये अच्छा संकेत है बिहार के लिए। फिलहाल के लिए अब देखिए, अ, KK Pathak के आने से क्या कुछ होता है, क्या फिर से KK Pathak आएंगे और अपनी जो है वो, अ, फरमान वो जारी करेंगे और जिससे शिक्षक और शिक्षक और बच्चे परेशान होंगे और राजभवन से फिर से टकराव हो जाएगा। ये देखने वाली बात होगी। फिलहाल के लिए इतना ही। तमाम अपडेट्स देते रहेंगे, बने रहें darsh news के साथ।